नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, क्या होता है सुबह बासी मुंह गर्म पानी पीने से, जानकर आपको हैरानी होगी और आप इस फायदे को जान करके जरूर हर रोज सुबह गर्म पानी पिएंगे। पानी हमारे स्वास्थ्य का एक खास हिस्सा है। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो रोजाना 8 से 10 ग्लास पानी पीना अति आवश्यक है, क्योंकि पानी पीने से हमारे शरीर में हड्डियों में चिकनाहट रहती है और जिससे हमें चलने फिरने में आसानी होती है और थकावट कभी भी महसूस नहीं होती है। गर्मी के अंदर पानी अधिक पीना चाहिए, परंतु ठंड के अंदर कम पानी पीते हैं। आवश्यकता तो उतनी ही होती है जितनी गर्मी में पानी पीते हैं। इसीलिए आज हम आपको बताते हैं कि ठंड के अंदर पानी को थोड़ा गुनगुना करके पीना चाहिए, जिससे पानी की भरपूर मात्रा की पूर्ति होती है और इससे सर्दी भी नहीं लगती है। रोज़ सुबह जल्दी उठकर थोड़ा गुनगुना यानी कि गर्म पानी पीना चाहिए, जिससे हमारा पेट भी साफ हो जाता है। पानी को अमृत कहा गया है। वास्तव में पानी का कोई भी विकल्प ही नहीं है इस धरती पर, और हमारे शरीर में 70% पानी है। पानी शरीर के लिए अति अनिवार्य है। पानी हमारे शरीर को बहुत सी खतरनाक बीमारियों से बचाता भी है। पानी हमारी त्वचा को मुलायम और चमकदार बनाता है। अगर हमें यह मालूम हो कि हमें किस समय कितना पानी पीना है, कैसे पानी पीना है, तो हम में से किसी को भी सामान्य परिस्थिति में डॉक्टर के पास जाना ही नहीं पड़ेगा। यदि आप लगातार 7 दिन तक सुबह खाली पेट खाना खाने के बाद गर्म पानी पीते हैं तो आपको इसके फायदे महसूस होने लगेंगे, जिसके कारण आप इसको हमेशा पिएंगे। गर्म पानी क्यों पीना चाहिए? मेडिकल साइंस के अनुसार नित्य सुबह खाली पेट गर्म पानी पीने से कब्ज और गैस जैसी पेट की तमाम समस्याएं दूर रहती हैं, लेकिन गर्म पानी पीना अति उत्तम है। गर्म पानी का सेवन करने से शरीर के तमाम विषैले तत्व बाहर निकल जाते हैं। रोजाना सुबह एवं दिन में 2-3 बार गर्म पानी पीने से शरीर बिल्कुल स्वस्थ रहता है, त्वचा चमकने लगती है। युवावस्था में चेहरे पर मुहासे, पिंपल्स, एक्ने, छोटे-छोटे दाने, फुंसियाँ एक आम बात है। अधिकतर कील मुहासे तैलीय त्वचा पर निकलते हैं, अतः चेहरे पर क्रीम, तेल, कोई चिकनाई युक्त पदार्थ न लगाएं। ये हार्मोन की गड़बड़ी, त्वचा की सफाई न करने, पेट की खराबी से भी होते हैं। कील मुहासे ऐसी ही समस्या है जिसको लेकर लड़कियां काफ़ी परेशान रहती हैं, क्योंकि यह समस्या आमतौर पर टीनेज और युवा अवस्था में अधिक होती है। हालांकि अधिक उम्र में भी इस तरह की समस्या परेशान करती है। दरअसल मुहासे त्वचा में जलन और पिंपल्स होने की स्थिति को कहते हैं। इन्हें हाथ से फोड़ने से चेहरे पर निशान पड़ जाते हैं। मुहासे खाने पीने की गलत आदत से भी आपको हो सकते हैं। कारण जब पेट अपना काम सही रूप से नहीं करता है, जिसकी वजह से जो भी टॉक्सिक बाहर आ जाना चाहिए वो नहीं आ पाता है तथा रक्त में जहरीले पदार्थ फैल जाते हैं और वह इस रूप में बाहर निकलते हैं। पिंपल्स से बचने के लिए ऐसे भोजन जिनमें स्टार्च, प्रोटीन, वसा अधिक हो, उनका सेवन करना चाहिए। सफ़ेद चीनी, कड़क चाय, अचार, coffee, refined soft drinks, ice cream, मैदे से बनी हुई चीज़ों से बचना चाहिए। आप गर्म पानी पीने से त्वचा को कील मुहासों और दाग धब्बों से कैसे दूर रख सकते हैं, आइए जानते हैं गर्म पानी पीने के फ़ायदों के बारे में। जी हाँ, गर्म या हल्का गुनगुना पानी पीने के चमत्कारिक फ़ायदे। सुबह जल्दी उठकर गर्म पानी पीने से हमारे शरीर की पाचन क्रिया तेज होती है और खाने का डिकम्पोजिशन बढ़ता है। सुबह गुनगुना पानी पीने से हमारा वेट कम होता है, इससे हमको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। गुनगुना पानी हमारे शरीर का तापमान सही रखता है, यानी कि बढ़ा देता है। उम्र से पहले बुढ़ापा आना यह एक बड़ी समस्या है, ख़ास तौर पर यह महिलाओं में देखी जाती है। सुबह उठकर गुनगुना पानी पीने से प्रीमेच्योर एजिंग समस्या से बचा जा सकता है। उठकर गुनगुना पानी पीने से शरीर के विषाक्त पदार्थ तथा टॉक्सिन को बाहर शरीर से निकाल सकते हैं आप। इससे हमारे शरीर का सर्कुलेशन ठीक रहता है। पानी को उबालते हुए जब उसका चौथाई हिस्सा जल जाए, अर्थात तीन हिस्सा पानी ही बचे, तो ऐसा पानी पीना श्रेष्ठ होता है। ऐसा गर्म पानी का सेवन हमारे शरीर के वात, कफ और पित्त तीनों ही दोषों को समाप्त करता है। नित्य सुबह खाली पेट एवं रात्रि को खाने के बाद गर्म पानी पीने से पेट की सभी समस्याएं खत्म होती हैं और गैस जैसी समस्याएं निकट भी नहीं आती हैं। गर्म पानी त्वचा के लिए रामबाण है। अगर आपको त्वचा संबंधी परेशानियां रहती हैं, त्वचा में कील मुहासे भी निकलते हैं, तो नित्य सुबह शाम एक गिलास गर्म पानी चाय की तरह चुस्कियां लेते हुए पीना शुरू कर दें। इससे आपकी त्वचा संबंधी परेशानियां दूर हो जाएंगी, कील मुहासे नहीं होंगे, त्वचा चमकने लगेगी। हर रोज़ गर्म पानी का सेवन करने से शरीर में ब्लड सर्कुलेशन तेजी से होता है, हृदय भी स्वस्थ रहता है। अगर कोई व्यक्ति पथरी की समस्या से परेशान है तो वह सुबह शाम दोनों समय भोजन करने के पश्चात एक गिलास गर्म पानी का सेवन अवश्य ही करे। गले में टॉन्सिल होने पर या गला खराब होने पर गर्म पानी पीने से या फिर उसमें एक चुटकी नमक डालकर करारे करने से गले की परेशानी में शीघ्र आराम मिलता है। नियमित रूप से सुबह खाली पेट और रात में खाने के बाद गर्म पानी के सेवन से कब्ज से राहत मिलती है। गर्म पानी वजन घटाने में भी बहुत मददगार होता है। रोज़ सुबह खाली पेट गर्म पानी में आधा नींबू एवं एक चम्मच शहद मिलाकर के पीने से शरीर स्लिम होता है। हर रोज एक गिलास गर्म पानी में एक नींबू का रस, काली मिर्च एवं काला नमक डालकर पीने से पेट का भारीपन दूर होता है और भूख भी खुल करके आती है। बुखार में गर्म पानी पीना अधिक लाभदायक होता है। जुकाम में गर्म पानी पीने से बहुत आराम मिलता है। इससे कफ और सर्दी शीघ्र ही दूर हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।